परम पूज्य जिन धर्म प्रभाविका आर्यिका रत्न 105 श्री सृष्टि भूषण माता जी की पावन प्रेरणा एवं निर्देशन में अतिशय क्षेत्र श्री महावीर जी में कई वर्षों से चतुर्विध संघ की आहार, उपकरण आदि की व्यवस्था सुचारू रूप से की जा रही है। आप भी इस पुण्यवर्धक कार्य में अपने परिवारजनों के जन्मदिन, वैवाहिक वर्षगांठ एवं पुण्यतिथि पर एक दिन की आहार व्यवस्था में अपना सहयोग देकर पुण्य का संचय अवश्य करें। एक लाख ग्यारह हजार से अधिक राशि दान देने वाले परिवार का नाम शिलापट पर अंकित किया जाएगा और शिरोमणि संरक्षक कीर्ति स्तंभ बनने वालों का विशेष आरक्षण रहेगा। इस पुण्य के कार्य से शीघ्र जुड़कर अपना जीवन धन्य करें और हाँ, पूज्य माताजी के मंगल प्रवचन श्रवण कीजिए प्रतिदिन सिर्फ पारस चैनल पर।
कोई कहता है मैं सोने के महल बनाऊंगा, कोई कहता है मैं सोने के महल बनाऊंगा, कोई कहता है मैं शहंशाह बन जाऊंगा। पगले ये क्यों नहीं सोचता, दो दिन का मेहमान हूँ, बाद में दफना दिया जाऊंगा, बाद में दफना दिया जाऊंगा। दफनाए नहीं तो चिताओं में जलना पड़ेगा, लेकिन मिटना तो है। क्योंकि जीवन में हम मौत से बचने के लिए धन, परिवार, डॉक्टर, हर व्यक्ति का जो जो इंतजाम है वो सिर्फ एक इंतजाम है मौत से बचने का। और दुनिया में धन मिले, पैसा मिले, आपको बड़ा पद मिले, पता नहीं मिले भी और नहीं भी मिल सकता है। आपकी इज्जत हो, सम्मान हो, नहीं हो, ये भी हो सकता है। आपकी शादी हो, नहीं हो, आपके पास बच्चे हों, नहीं हो, ये सब हो सकता है, लेकिन ये नहीं हो सकता है कि किसी कोई मौत से बच जाए। कोई डॉक्टर ऐसा नहीं है जो तुम्हें मौत से बचा ले, कोई जज ऐसा नहीं जो कि मौत पर स्टे लगा दे, और कोई वकील ऐसा नहीं जो बहस करके तुम्हें बचा ले, कोई अफसर ऐसा नहीं जो तुम्हें थोड़ी दिन की मोहलत दिला दे, क्योंकि ज़िंदगी तो जाएगी तो वापस लौट कर नहीं आएगी। एक राजा ने अपने मनोरंजन के लिए एक पागल को रख रखा था, वो मूर्ख था, कुछ कुछ ऐसे पूछने पर ऐसे जवाब देता था कि सब लोग हंसते थे। राजा ने उसको मनोरंजन के लिए रख लिया। लेकिन हर राजा हो चाहे राणा हो चाहे भिखारी हो, जन्म के अंगना अलग अलग रे, मौत का मरघट एक रे। जन्म के अंगने अलग अलग हो सकते हैं, मौत का मरघट तो एक होता है। भले वो ब्राह्मणों का हो चाहे साहूकारों का हो, अलग अलग नाम रख सकते हो, लेकिन मरने के बाद राख में फर्क नहीं कर सकते हो, क्योंकि राख तो सबकी साख मिटकर ही राख बनती है और वो शमशान की राख एक सी होती है। तो राजा का भी बुढ़ापा आया और एक दिन मौत के नज़दीक आ गया। राजा को बड़ी चिंता थी कि मैं कैसे शांत रहूं, मैं कैसे खुश रहूं। लोगों ने कहा कि उसी मूर्ख को बुला लेते हैं, वो आपसे कुछ कुछ पूछेगा और अब तो आप बोल नहीं पा रहे हैं, आप धीरे धीरे उत्तर देना तो आपका मन बहल जाएगा। वो मूर्ख तो मूर्ख था। उसने बोला कि राजन आपको क्या हो गया? तो उनने कहा कि मुझे मेरी तबीयत ठीक नहीं है। बोले अब इसके बाद क्या होगा? तो वो बोला बच भी सकता हूँ, मर भी सकता हूँ। बोले बच कितने दिन सकते हो? तो राजा बोला ज़्यादा तो नहीं बच सकता हूँ। बोले फिर मरकर किधर जाओगे? तो राजा ने कहा भगवान के पास। बोला फिर लौट कर कब आओगे, किस किस को साथ ले जाओगे? तो राजा बोला लौट कर आने का तो कोई मौका ही नहीं है कि फिर वापस लौट कर आऊँगा। उसने कहा कितने लोगों को साथ ले जाएंगे? उन्होंने कहा कि साथ किसको ही नहीं जाता है। तो कहने लगा किसी को तो ले जाओगे, राजा हो अकेले जाओगे क्या? उसने कहा अकेले ही जाना पड़ता है। तो बोला फिर आपने वहाँ पर कुछ इंतजाम किया कि नहीं जब वहाँ हमेशा के लिए जा रहे हो? उसने कहा राजा ने कि नहीं, मैं तो यहीं का इंतजाम करता रहा। कहने लगा तुम्हें पता था कि तुम यहाँ का इंतजाम कर रहे हो? राजा ने कहा पता, ध्यान नहीं रहा। उसने कहा तुम राजन ये मूर्ख का ताज जो मेरे पे पहना है मैं तुम पे पहना देता हूँ, क्योंकि मुझसे मूर्ख तो तुम हो जिसने कोई इंतजाम ही नहीं किया। कहाँ जाना है, हमेशा को जाना है, हमेशा को जाना है, वहाँ का तुमने कोई इंतजाम नहीं किया और यहाँ थोड़े दिन को रहना और इतना इंतजाम कर रखा है। जहाँ हमेशा को जाना है वहाँ का कोई इंतजाम नहीं, और जहाँ थोड़े से दिन के लिए रहना वहाँ तुमने पूरी जिंदगी लगा दी उसे सजाने संवारने में। जो परमात्मा तुम्हें हमेशा रखेगा उसका तुमने नाम तक नहीं लिया, उसके दरवाजे तो तुम्हारे लिए बंद मिलेंगे, तुम्हें बाहर ही बैठना पड़ेगा। हमारी और आपकी हालत सबकी ऐसी है। हमने जिंदगी के लिए बहुत इंतजाम कर रखे हैं, जिंदगी के लिए बढ़िया गाड़ियाँ, बढ़िया पद, बढ़िया प्रतिष्ठाएं, बढ़िया परिवार, बच्चों को अमेरिका विदेश जहाँ पढ़ा सकते हैं, रूस जर्मन में पढ़ाया है, लेकिन वो बच्चे के काम आएंगे? अरे ज़्यादा पढ़ लिख जाएंगे तो शमशान के टाइम भी नहीं आएंगे।
क्योंकि आपके आखिरी दिन भी वो नहीं आएंगे, वहीं से फ़ोन लगाएंगे कि मैं तो नहीं आ पा रहा हूँ, आप जला दो। इसलिए कहते हैं कि तुम बच्चों को पढ़ाना या नहीं पढ़ाना, आध्यात्मिक ज्ञान जरूर देना ताकि तुम भी पा सको। तुम भी परमात्मा के घर जाओ तो रोते हुए नहीं जाओ, क्योंकि उड़ जाएंगे, उड़ जाएंगे हम तस्वीर में रंगों की तरह, उड़ जाएंगे हम तस्वीर के रंगों की तरह और वक्त की टहनियों में परिंदों की तरह, वक्त की टहनियों में परिंदों की तरह। कहते भी हैं कि नदी नावों की तरह, जिस प्रकार से नदियां जगह जगह से आकर मिल जाती हैं और फिर अपनी अपनी समुद्रों में जाकर विलय हो जाती हैं और कुछ अपना अस्तित्व बचाना चाहती हैं तो गर्मी के दिन में सूख जाती हैं और उनमें रहने वाले जीव जंतु भी मर जाते हैं। इसी प्रकार से हम परमात्मा के सागर में यदि अपने अहंकार को, व्यक्तित्व को, मद को मिटाकर, काम क्रोध को मिटाकर यदि परमात्मा के दरबार में चले जाएंगे तो हम भी सजो और संवर जाएंगे। हमारा जीवन भी सागर की तरह अथाह हो जाएगा, फिर कभी सूखेगा नहीं। हमारे जीवन में भी कभी कुत्सित भावनाओं की, कहते हैं जीव जंतु हमें नहीं मार पाएंगे, हम कभी नहीं मरेंगे, हम उस अविचल स्थिर सुख में स्थायी निवास कर सकेंगे। लेकिन अभी तो हमने बहुत सारा इंतजाम कर रखा है दुनिया में सुख के लिए, और सुख मिलता नहीं। खाना हो, पीना हो, घूमना हो, कुछ भी ज़्यादा खा लेना बीमार हो जाओगे, ज़्यादा देख लो आंखों में दर्द हो जाएगा, ज़्यादा डांस कर लो तुम्हारी कमर टूट जाएगी। क्योंकि जो डिस्को करते हैं उनकी कमर टूटती है और जो परमात्मा की भक्ति करते हैं उनके कर्म टूटते हैं। अब तुम देखो तुम्हें क्या टूट-, तोड़ना है। तुम परमात्मा के चरणों में आते हो, तुम्हारा कोई परिचय नहीं होता परमात्मा से। परमात्मा ने अपने मौत को निर्वाण में परिवर्तित किया है, उनके पास आकर मौत भी दोबारा नहीं आती है। और हम और आप जिंदगी भर मौत से भागते हैं और मौत के पास ही पहुंच जाते हैं। जितना भी प्रयास करते हैं, बढ़िया से बढ़िया डॉक्टर हो चाहे कोई हो, एक दिन होता है कि डॉक्टर हार जाता है और मौत जीत जाती है। लेकिन मौत जीते उसके पहले हम हमेशा हमेशा को मौत को हरा दें। और मौत को हराने का यही मतलब है, मौत के समय कांपना मत। समंतभद्र स्वामी ने बड़ी अच्छी बात कही है कि स्नेह को, बैर को, संग को और परिग्रह को छोड़ देना, स्वेच्छा से छोड़ देना। छोड़ना क्या है, छूटा ही हुआ है, हमारी भावनाओं में हमारे पास है। कौन परिग्रह नोट लेकर बैठे हो क्या आप लोग? सोना चांदी जितना है घर में लेकर आए हो, कर ले भी लोगे तो जैसे ही सांसों की लड़ी टूटेगी सारी चीजें यहीं छूटेंगी।
जिसके लिए पाना है उसको छोड़ रहे हो और जिसको छोड़ना उसको पाए जा रहे हो, उसका प्रयास कर रहे हो। एक दिन सांसें बिखर जाएंगी और सारा सामान भी बिखर जाएगा, सब सामान यहीं का यहीं रह जाएगा। इस धरा का इस धरा पर सब धरा रह जाएगा, इस धरा का इस धरा पर सब धरा रह जाएगा। और ये सुअवसर खो दिया तो बाद में पछताएगा। हमारे महापुरुषों ने आपत्ति आई, दुखों का सामना किया, लेकिन मौत को गले नहीं लगाया। मौत पर उन्होंने विजय प्राप्त की। चंदन वाला जैसी सती को जीवन में दुख आए, इतने दुख आए कि दासी का काम करना पड़ा, वीलों के बीच, चोरों के बीच, कहते हैं कहाँ कहाँ उसको बिकना नहीं पड़ा। लेकिन उसके बाद भी जो पिता बनाकर लाए थे, क्योंकि वासना की आंख, तर्क की आंख, शंका की आंख कहीं जीने नहीं देती, उसे हमेशा बुराइयां नजर आती हैं, क्योंकि वो जीता हुआ भी मरता जैसा होता है, मरा हुआ जैसा होता है। वो व्यक्ति जी कर भी मरा हुआ होता है, क्योंकि उसको हमेशा वासनाएं नजर आती हैं, उसे साधना नजर नहीं आती है। और सम्यक दृष्टि को तो साधना में भी महासाधना नजर आती है। उसे व्रत तप उपवास के बाद भी लगता है कि जब तक मेरी जिंदगी में जीत नहीं प्राप्त होगी तब तक मैं परमात्मा नहीं बन जाऊं। और परमात्मा क्या है? वासनाओं का टूट जाना, बिखर जाना, परास्त हो जाना ही परमात्मा का द्वार है। हम परमात्मा के द्वार पर अभी तो झूठे झूठे जाते हैं। आज तक हम झुके हैं लेकिन हमारा दिल कभी नहीं झुका। हम बच्चे को ले जाते हैं, कहते हैं ठोक दे, ठोक दे, ऐसे लगता है जैसे लग रहा है आप कह रहे हैं ठोक दे, ठोक दे, यानी उसे ठोक रहे हो और वो भी तुम्हें ठोकेगा। तुम गुल्लक में दस का नोट डालते हो और वो भी रिश्वत समझते हो, दस का नोट डालते हो और सौ फरमाइशें रखते हो। भगवान से इतना तक कहते हो कि भगवान इस बार बचा लोगे तो हम तुम्हें सोने का छत्र चढ़ाएंगे। हमने कहा बचा लिया तो क्या भला काम करोगे। जब लोग मर रहे होते हैं या मर जाते हैं तब लोग कहते हैं आखिरी टाइम में भगवान का नाम लो। हमने कि भगवान का नाम जिसने जीवन भर नहीं लिया वो मरते टाइम भगवान का नाम क्या लेगा। लोग मर जाते तो कहते भगवान के प्यारे हो गए। मैंने कि भगवान की पसंद क्या इतनी घटिया जिसे आदमी नहीं देखना चाहता है, जिसे आदमी घर से निकालना चाहता है कि कब मरे और कब संकट टले। ऐसे संकट को भगवान लेगा क्या? जब कोई बूढ़ा हो जाता है, मरनासन्न हो जाता है या मर जाता है तो लोग कहते हैं आज वो भगवान के प्यारे हो गए। हमने कहा जिसे जिंदगी भर भगवान प्यारा नहीं लगा वो मर के भगवान का प्यारा कैसे हो सकता है?
और जब भी कोई मरता है तो हम कहते हैं आज वो फलाने शांत हो गए। शांत यानी जीवन भर तुमने कसम खा रखी थी कि शांत नहीं होना, मर के ही शांत हो गए। किसी से कह मत देना कि तुम शांत कब हो रहे हो, ध्यान रखना, तुमने इतना कह दिया तो झगड़ा हो जाएगा। वो कहेगा मैं होऊंगा जब होऊंगा तुझे शांत करूंगा। यानी तुम्हें शांति से भी नफरत है, तुम्हें अरिहंत सिद्ध के नाम से भी नफरत है। यदि आप किसी के घर जाके कह दो अरिहंत नाम सत्य और सत्य बोले गत्य, क्या बड़ी बात, बुराई की बात तो नहीं कही कि अरिहंत नाम ही सत्य और इसको बोल के ही तुम्हारी गति सुधरेगी। तुम कहीं भी जा रहे हो, भगवान का नाम है, कितना शुभ नाम है। लेकिन आप लोग कब लेते हो? मातम के टाइम लेते हो, और लेते लेते भी रो रहे होते हैं। कोई को जीते जी अरिहंत नाम सत्य नाम सुना दो तो वो तुम्हें मारने को तैयार हो जाएगा। राम नाम सत्य सुना दो तो उसको तो अटैक पड़ जाएगा। एक व्यक्ति मेरे पास आए और बहुत अच्छी अध्यात्म की बात कर रहे थे, स्वर्ग कितने ऊपर हैं, सिद्ध शिला कितनी, हमने कहीं फ्लैट बनवाना है क्या, जगह खरीदोगे क्या? उसके बाद मैंने कहा आपकी आयु तो ज़्यादा नहीं है। वो तो अपने बैग उठाए और कहने लगे जा रहा हूँ, ऐसी बातें मत करो, बेकार की बातें कर रहे हो। हमने कहा क्यों, परमात्मा गया तो तुम निर्वाण महोत्सव मनाते हो और अपनी बात से भी मिर्ची लग जाती, उठ के जाने को तैयार हो। अरे थोड़ा बर्दाश्त क्या करो, सीखा करो। मरघट मंदिरों के में की तरह होना चाहिए, वहां जाकर देखो कि एक दिन यही हसर हमारा होगा। इसी तरह राख किसी के पैरों में जाकर गिरेगी, उड़ जाएगी, बिखर जाएगी। लेकिन हम कभी नहीं देखते, अपने बच्चे तक को मौत से बचाते हैं। देखना कभी अर्थी निकल रही हो तो हम बच्चे को बचाते हैं, अंदर आ जा, अंदर आ जा। अरे क्यों अंदर आ जाओ? बुद्ध के पिता ने यही तो गलती की थी। बच्चे को टूटे फूल नहीं दिखे, बच्चे को मुर्दा ना दिखे, बूढ़ा ना दिखे, इसलिए इतना इंतजाम किया था। लेकिन क्या करोगे, कहीं ना कहीं से मौत भी आती है और बुढ़ापा भी आता है। तुम जीवन भर ब्यूटी पार्लर जाती हो और एक ना एक दिन कहीं से झुर्रियां दिखी जाती हैं। कितना भी इस चेहरे का श्रृंगार करो, एक दिन रौनक खत्म हो जाती है। कितनी बढ़िया बढ़िया बातें करो, एक दिन लोग तुमसे ऊब जाते हैं। जो तुम्हें चंद्रमुखी कहते थे वही तुम्हें सूरजमुखी और ज्वालामुखी कहने लगते हैं। जिस परिवार में तुम्हारी इतनी हुकूमत थी और उसके बाद उसमें क्या होता है, तुम्हारे से बात करना कोई पसंद नहीं करता है। लेकिन यदि तुमने जीवन आदर्श बनाया होता, जीवन में बहुत अच्छी शैली को अपनाया होता तो तुम्हारी वाणी सुनने के लिए लोग आखिरी तक तरस जाते हैं। परमात्मा ने अपने जीवन में, पूर्व जन्मों में अपने जीवन को साधना में ढाला है। सोलह कारण भावनाएं वही हैं। उनकी वाणी सुनने के लिए जब तीर्थंकर हो जाते हैं तो लोग बैठे रहते हैं, चातक की तरह बैठे रहते हैं कि बोले तो कुछ, और नहीं बोले तो भी लोग रोज जाते हैं सुनने के लिए। अपनी वाणी को, अपनी आंखों को व्यर्थ में मत गंवाओ। कितना बोलते हो हिसाब लगाया करो। चौबीस घंटे में से तुम इतना व्यर्थ बोलते हो जिसकी कोई जरूरत नहीं थी। क्यों व्यर्थ बोलते बोलते आखिरी में बोलना ही व्यर्थ हो जाता है, कोई सुनना ही पसंद नहीं करता है। इसलिए वाणी ऐसी हो तुम्हारी अमृत की तरह हो, वाणी ऐसी हो जिसे सुनकर लोग बाग बाग हो जाएं। तुम्हारी वाणी को सुनने के लिए लोग तरस जाएं। अभी तो लोग तरस जाएं, आग की तरह बरस और जाते हैं, क्योंकि तुम बोलते हो तो लोग बाग बाग नहीं आग आग हो जाते हैं। कहते हैं वाणी ऐसी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आप शीतल हो। और आज का आदमी कहता है वाणी ऐसी बोलिए जिससे झगड़ा हो, सुनने वाला आदमी आठ दिना तक रोए। आपको आठ नहीं, आपको ठाठ बनाना है। अपनी वाणी को आगम के अनुसार बोलो।
परम पूज्य जिन धर्म प्रभाविका आर्यिका रत्न 105 श्री सृष्टि भूषण माता जी की पावन प्रेरणा एवं निर्देशन में अतिशय क्षेत्र श्री महावीर जी में कई वर्षों से चतुर्विध संघ की आहार, उपकरण आदि की व्यवस्था सुचारू रूप से की जा रही है। आप भी इस पुण्यवर्धक कार्य में अपने परिवारजनों के जन्मदिन, वैवाहिक वर्षगांठ एवं पुण्यतिथि पर एक दिन की आहार व्यवस्था में अपना सहयोग देकर पुण्य का संचय अवश्य करें। एक लाख ग्यारह हजार से अधिक राशि दान देने वाले परिवार का नाम शिलापट पर अंकित किया जाएगा और शिरोमणि संरक्षक कीर्ति स्तंभ बनने वालों का विशेष आरक्षण रहेगा। इस पुण्य के कार्य से शीघ्र जुड़कर अपना जीवन धन्य करें। और हाँ, पूज्य माताजी के मंगल प्रवचन श्रवण कीजिए प्रतिदिन सिर्फ पारस चैनल पर।